Hi beautiful souls, welcome to happy soul tarot. बहुत बहुत शुक्रिया फ्रेंड्स मेरे साथ जुड़ने के लिए और इस खूबसूरत सी रीडिंग में हिस्सा बनने के लिए। फ्रेंड्स, आज बहुत ही खास दिन है, लास्ट डे ऑफ अक्टूबर, और हम देखेंगे आज की एनर्जीज क्या है। फ्रेंड्स, आपको अपने क्वेश्चंस के आंसर्स मेरी वीडियोस के थ्रू ज़रूर मिलेंगे। आप अपनी सिचुएशन को ध्यान में रख करके अगर इन रीडिंग्स को देखेंगे तो आप जो भी पूछ रहे हैं, आपके मन में जो भी डाउट्स हैं वो ज़रूर क्लियर होंगे। ये मेरी बहुत स्ट्रॉन्ग इंटेंशन होती है जब भी मैं वीडियोस बनाती हूँ, और इसलिए ये वीडियोस टाइमलेस वीडियोस हैं फ्रेंड्स। तो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आज हमें क्या आंसर्स मिलते हैं। फ्रेंड्स, आज बहुत ही, अ, clear, very very crystal clear answer है जो लोग भी इस वक्त सेल्फ पिटी में हैं, जो भी ये सोच रहे हैं कि मेरे साथ अन्याय हुआ है और you know जैसे सारी दुनिया खुश है, सभी के साथ बहुत अच्छा हो रहा है, बस सिर्फ एक मैं हूँ जिसके साथ कुछ बुरा हो रहा है या जिसके साथ कुछ अन्याय हो रहा है, एक विक्टिम रोल प्ले करना। तो इस वक्त आपको डिवाइन एडवाइस यही है फ्रेंड्स कि मिरर देखिए, यानी सी योर ट्रू सेल्फ। आप वो विक्टिम नहीं हैं जो आप अपने आप को सोच रहे हैं। Look at yourself and see the true you. और हमारा ट्रू सेल्फ, हमारा नेचुरल ऑथेंटिक सेल्फ बहुत पावरफुल है फ्रेंड्स, बहुत वाइज है, full of love, joy and happiness है। तो अपने ट्रू सेल्फ को अब देखिए। कभी-कभी हम बहुत सिलेक्टिव होते हैं, जब हम बहुत खूबसूरत लगते हैं तो हम अपने आप को बहुत अच्छे से एक्सेप्ट करते हैं फ्रेंड्स, लेकिन अपना अगली फेस, यानी जो, जो फेस हमें पसंद नहीं आ रहा है मिरर में, हम उसे एक्सेप्ट नहीं करते हैं। तो इस वक्त जो आपको गाइडेंस है कि please accept your true self. और जब हम अपने आप को एक्सेप्ट करते हैं, अपनी सोल को एक्सेप्ट करते हैं for actually who we are, उसी वक्त आप उस फुलफिलमेंट को फील करते हैं, उस पीस को फील करते हैं अपने अंदर फ्रेंड्स, जिस शांति को आप बाहर ढूंढ रहे हैं। तो एक्सेप्टेंस में आ जाइए, this is your true face, इसी को एक्सेप्ट करना है। एंड ये बहुत खूबसूरत है, सिर्फ ये है कि ये आपके मुताबिक इस वक्त नहीं दिख रहा है और आप जो हैं, अ, बहुत ज़्यादा इस वक्त एक विक्टिम रोल प्ले कर रहे हैं शायद।
फ्रेंड्स, ये बॉक्स का कार्ड हमें बहुत ब्यूटीफुल मैसेज आज दे रहा है। कुछ चीज़ें जितना हमारी समझ उसे समझ सकती है, जितना हम उसे जान सकते हैं, हम उसी को सच मानते हैं, हम उसी को कंप्लीट ट्रुथ मानते हैं, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। उस बॉक्स के बाहर भी एक दुनिया है। तो अपने बिलीफ सिस्टम्स को इतना ज़्यादा कन्फाइन मत कीजिए। जिन you know जिन रूल्स को, जिन नॉर्म्स को और uh, जिन चीज़ों को आप अगर सही समझते हैं तो कोई ज़रूरी नहीं है कि ये ही सही है। हो सकता है कि आपकी थिंकिंग जो है बहुत नैरो हो चुकी है, तो इस बॉक्स से बाहर आइए, you know out of the box thinking जिसे हम कहते हैं, लॉजिकल थिंकिंग से बाहर आइए। बहुत कुछ है बाहर, दुनिया बहुत बड़ी है, लेकिन हाँ, इस बॉक्स के अंदर की दुनिया नोन है और बॉक्स के बाहर की दुनिया अननोन है। फ्रेंड्स, एक्सप्लोर करना है, उसी को तो एक्सप्लोर करना है। और ये बॉक्स के डिफरेंट लेयर्स आप देख सकते हो, इस बॉक्स में भी कितने सारे लेयर्स हैं। तो इन लेयर्स को हटाते हुए ही आप बाहर की ओर आ सकते हैं। तो प्लीज़ इस बॉक्स में कन्फाइंड मत रहिए, अब अपने तरीके, अपनी पुरानी सोच को अब जाने दीजिए और बॉक्स के बाहर की दुनिया को एक्सपीरियंस करने के लिए तैयार हो जाइए। फ्रेंड्स, और एक ब्यूटीफुल GUIDANCE है आज के लिए, अपने आप से लड़ना बंद कीजिए। You know, हम कभी-कभी अपने आप को ही बहुत कुछ प्रूव करने में लग जाते हैं, बहुत कुछ अपने आप को समझाने में लग जाते हैं और हम कभी-कभी ये जस्टिफिकेशंस खुद को देते हैं, खास करके जब हम एक विक्टिम एनर्जी में होते हैं तो हम अपने आप को जस्टिफाई कर रहे होते हैं कि मैं सही हूँ। और इस चीज़ को अब आपको let go करना है। Stop fighting with yourself और अपने आप को अलाउ करें कि आप पीसफुल हो जाएं। You know, ये, ये जो द्वंद आपके अंदर चल रहा है इसे पूरी तरह से जाने दें। फ्रेंड्स, इस वीडियो को कंप्लीट देखें अगर आप अपने आंसर्स चाहते हैं। आपको बहुत ब्यूटीफुल GUIDANCE, बहुत ब्यूटीफुल आंसर्स डिवाइन से मिलते हैं, तो प्लीज़ अंत तक ज़रूर देखिएगा। आपको अगर अभी तक, अ, जो आपकी एनर्जीज अभी तक रेजोनेट कर रही हैं तो आप ही के आंसर्स हैं ये। इस वक्त जजमेंट का टाइम बिल्कुल भी नहीं है फ्रेंड्स, और ना ही आपको गिव अप करना है। हो सकता है चीज़ें आपके प्लान के मुताबिक नहीं है इस वक्त, but that, that does not mean कि आप राइज नहीं करेंगे। आप डेफिनेटली राइज करेंगे। अपना साथ इस वक्त मत छोड़िए, because अगर आप फियरफुल हो जाएंगे यहाँ पे फ्रेंड्स और आप ये सोचेंगे कि चीज़ें आपके अकॉर्डिंग नहीं चल रही हैं और इसका मतलब है ये कुछ वर्क करने वाला नहीं है, तो मुझे जो है अपने कंट्रोल में हर चीज़ को लेनी पड़ेगी, तब आप ओवर थिंकिंग में फंस जाएंगे। तो प्लीज़ let go करें, अलाउ करें एनर्जीज़ को ब्लॉसम करने के लिए। कोई भी चीज़ फलती फूलती है जब आप उसे बंधन में नहीं रखते हैं फ्रेंड्स। तो अपनी जो थिंकिंग को भी इस वक्त बंधन में मत रखिए, आप उसे let go करिए। आप जो बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग में हैं उसको छोड़ना है पूरी तरह से और रिलैक्स हो जाइए। Sea horse spirit has come and telling you to wait and watch. तो इस वक्त फ्रेंड्स आपको ना इस ड्रामा से दूर होना है। अगर कोई ड्रामा इस वक्त आपकी लाइफ में चल रहा है, जिनकी ज़िंदगी में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है, हो सकता है आपको बहुत सारे मिक्स सिग्नल्स मिल रहे हैं और बहुत ड्रामा चल रहा है लाइफ में, तो उनके लिए मैसेज बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। इससे डिस्टेंस कर लीजिए, you know, आप इससे थोड़ा सा दूर हो जाइए और चीज़ों को ठीक करने की इस वक्त कोशिश मत कीजिए, because ये अभी वर्क नहीं करेगा। सबसे अच्छा है कि आप काम रहें, बहुत ही कंपोज रहें, अपने साथ रहें और अपने ऊपर ही सारा फोकस जो है आप सिर्फ खुद के ऊपर रखें। और ये एक और मैसेज है कि अगर आप इससे स्टेप आउट करते हैं, जो भी, अ, ये आपको दिख रहा है, तो आपका पर्सपेक्टिव भी चेंज हो जाएगा। You know, हर चीज़ के दो पहलू होते हैं फ्रेंड्स। एक वो होता है जो हमें सही लग रहा होता है और एक वो दूसरा नज़रिया भी होता है जिससे हम अनजान होते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि अपने नज़रिए को पकड़ कर रखें और उसे ही सही साबित करने में लग जाएं। आपको बस let go करना है, क्योंकि हर एक कॉइन का दूसरा भी, अ, साइड है। Every page has another side also, ठीक है। तो अपने पर्सपेक्टिव को यहाँ पर चेंज करिए, आपके, आपके देखने के नज़रिए को आपको बदलना है और इसके लिए आपको उस ड्रामा से बिल्कुल दूर हो करके बाहर आकर के एक थर्ड पर्सन की तरह ऑब्जर्व करना है और प्लीज़ let go करिए और चीज़ों को खुद ब खुद सामने आने दीजिए। आप खुद जाकर के चीज़ों को फिक्स करने की कोशिश ना करें। और यहाँ पर अपनी वर्थ को समझना है, आप कौन हैं फ्रेंड्स। आप प्राउड फील करें फ्रेंड्स जो अभी तक आप एकम्प्लिश कर चुके हैं, इतने चैलेंजेस को क्रॉस करके, ओवरकम करके आप यहाँ तक आ चुके हैं। इस वक्त अपने आप को एक विक्टिम क्यों समझ रहे हैं? अपनी वर्थ को समझिए। आप अपना सर ऊपर करके आगे चल सकते हैं पूरी इंटेग्रिटी के साथ।
और ये आपको you know ये जो स्कंक स्पिरिट है, ये आपको यही बता रहा है कि आप अपने बेस्ट सेल्फ में आ रहे हैं। You are getting connected to your higher self friends. Be true to yourself and remember who you are. और जब आपको पता होगा कि आप बहुत पावरफुल हैं, डिवाइन हैं, आपकी सोल जो है वो बहुत ही डिवाइन एनर्जी को कैरी करती है, गॉड की एनर्जी को कैरी करती है, तो आप कभी भी अपने आप को विक्टिम नहीं समझने वाले। Friends, you have to believe that divine energy हमेशा आपको सही दिशा में ही लेके जाती है, चाहे उसके तरीके कभी-कभी हार्श होते हैं, कभी-कभी आपकी समझ से परे होते हैं। जैसे एक माँ के तरीके कभी-कभी बच्चों को समझ में नहीं आते हैं, लेकिन हमेशा जो माँ है वो अपने बच्चों का अच्छा ही सोचती है। सो, इस वक्त आपको डिवाइन एडवाइस यही है फ्रेंड्स, बैलेंस्ड रहिए, चीज़ों को समझिए, रिकॉग्नाइज करिए। आप इस वक्त देखिए कि आपके अंदर क्या चेंज आने की ज़रूरत है। अब इस वक्त मत देखिए कि मुझे बाहर से क्या मिल रहा है, लोग मुझे क्या दे रहे हैं, या मेरी ज़िंदगी में कितने दुख आ रहे हैं, कितने ड्रामा चल रहे हैं, कितना कुछ चल रहा है, उन पर ध्यान देने की बजाय खुद को बैलेंस्ड में रखना, खुद पर फोकस रहना। और इतनी सारी, अगर आप इस टेम्परेंस के कार्ड को आज देखें फ्रेंड्स, कितने सारे हाथ हैं इस गॉडेस के, right? There are so many hands. और इतने सारे हाथों के होते हुए, यानी आप ये सोच लो कि बहुत कुछ चल रहा है, बहुत सारा काम आपको शायद करना पड़ रहा है, अलग-अलग दिशाओं से आपको खींचा जा रहा है, लेकिन फिर भी इनर पीस एंड काम को नहीं छोड़ना है। खुद पर फोकस रखिए, अभी भी क्या चेंज करने की ज़रूरत है उसी पर आपका पूरा फोकस होना चाहिए। I think today's message is very beautiful. बहुत सारे मेरे व्यूअर्स को अपने आंसर्स मिले होंगे अगर आपने अपनी सिचुएशन को ध्यान में रखकर देखा होगा friends. Thank you so much for being with me. More more love from Sonia.